हाय स्टूडेंट्स, I hope आप सभी ने अपने डेट शीट देख लिए होंगे। अगर आपने अभी तक अपने डेट शीट को डाउनलोड नहीं किया तो इसका लिंक मैंने सिंपली आपको पीडीएफ में दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां से जाके अपना पहले डेट शीट को डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए, डेट शीट तो डाउनलोड सभी स्टूडेंट्स ने कर ही लिए होंगे, तो चलिए हम सीधा पेपर पे बात करते हैं। इस बार पेपर्स में आपको कुछ नई बातें देखने को मिलेगी जो बाकी ईयर्स से कुछ नया है। तो बाकी ईयर्स से नया ये है कि इस, इस पेपर में आपको इस बार कुछ पेपर्स ऐसे हैं जो मेन सब्जेक्ट्स में आपको हॉलीडेज बहुत कम मिली है। तो यानी कि इस पेपर में आपने ये चीज़ गौर किया होगा कि इसमें हॉलीडेज आपको बहुत ही कम मिली है बाकी ईयर्स की बात करें तो। इससे स्टूडेंट्स की स्ट्रेटजी बढ़ जाती है कि उनको अभी से अपनी बोर्ड एग्जाम्स की अच्छी से तैयारी करना शुरू कर देना चाहिए। तो यानी कि अगर आप अभी भी सोच रहे हैं कि मैं बोर्ड एग्जाम्स की तैयारी कल से शुरू करूंगा, अपने इस सब्जेक्ट की तैयारी कल से शुरू करूंगा, तब आपको डेट शीट भी मिल चुकी है। तब आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी है कि आप अपने पहले बोर्ड एग्जाम्स की जो जो मेन सब्जेक्ट्स हैं वो सीरीज बाय मैंने एक टाइम टेबल का वीडियो भी बनाया था, तो आप वो वीडियो नहीं देखा है तो आपने वो वीडियो भी देख लीजिएगा। उसमें मैंने आपको एक्सप्लेन, एक्सप्लेन कर रखा है कि किस तरीके से आपको बोर्ड एग्जाम्स की तैयारी करनी है, तो आपको अभी से तैयारी कर देनी चाहिए। तो चलिए हम सीधा बात कर रहे हैं कि इस बार आपको हॉलीडेज किन किन सब्जेक्ट्स में बहुत ही कम देखने को मिली है। फर्स्ट पेपर हम मेन हाईलाइटेड पहले, पहले पेपर आपको इंग्लिश का लेके चल रहे हैं, यानी कि कुछ मेन सब्जेक्ट्स ले रहे हैं जिसमें पहला पेपर छब्बीस फरवरी को आपका इंग्लिश का है। उसके बाद आपने देखेंगे होंगे कि छब्बीस फरवरी का आपको पहला पेपर इंग्लिश का है, तो उसी तरीके से आपका सेकंड पेपर हिंदी का वो जस्ट तीन दिन बाद है। तो इस तरीके से आपको कुछ और है, उसके बाद हम नेक्स्ट पेपर की बात करें तो आपको चार तारीख को आपका साइंस का पेपर है, तो उसके ठीक आपके तीन दिन बाद या आपके संस्कृत का है, और संस्कृत के उसके बाद आप देखिए कि संस्कृत के ठीक तीन दिन बाद एक चौथा दिन बाद ये आपको मैथ का भी पेपर आपको है। तो इस बार हॉलीडेज बहुत ही कम देखने को मिल रही है स्टूडेंट्स को। तो उसके बाद आप देखिए इसके बाद आपका सोशल साइंस का पेपर है। तो इस तरीके से तमाम सारे पेपर्स हैं आपके जिनमें हॉलीडेज कम मिली है, क्योंकि लास्ट ईयर की बात करें तो लास्ट ईयर आपको हॉलीडेज जो होते थे पाँच से छः दिन एटलीस्ट तो हर सब्जेक्ट्स में मिलते थे, तो वहीं इस बार कई सारे सब्जेक्ट्स में तीन दिन ही है तो चार दिन है। तो इसी तरीके से हॉलीडेज बहुत ही कम कर दी गई है बाकी सालों या बाकी ईयर्स के मुकाबले। तो इस तरीके से आपकी फर्स्ट आपकी प्रायोरिटी बनती है कि अगर आपने बोर्ड एग्जाम शुरू नहीं किया तो आप पहले आप अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि इसी तरीके से मैं आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी अपलोड कर रहा हूं। तो अगर आपने वीडियो भी नहीं देखा है तो वीडियो को पहले देख लीजिएगा। और भी मैं आपके लिए अगर कोई इंपॉर्टेंट टॉपिक पे हो तो आप नीचे कमेंट तो कर ही सकते हैं, क्योंकि मैं आपकी कमेंट को फर्स्ट प्रायोरिटी देता हूँ वीडियो अपलोड करने में। आपकी जो कमेंट ज़्यादा होती है मैं उसी पर फर्स्ट वीडियो अपलोड करता हूँ। तो आप अगर आपको कोई क्वेश्चन या कोई पर्टिकुलर डाउट्स है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, और मैं आपके लिए लगातार क्वेश्चंस की वीडियो अपलोड कर रहा हूं, तो आप उन वीडियोस को देखिए। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम से लेकर अभी तक, अभी से बोर्ड एग्जाम्स तक मैं आपके बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड करने वाला हूं जो आपके बोर्ड एग्जाम्स में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। तो वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद।